हेलो friends, मैं manish एक बार फिर आप सभी के चैनल manish karki के साथ। friends, कुछ कविताओं का जिक्र मैं इस वीडियो में करूंगा और आप सभी का तहे दिल से एक बार फिर शुक्रिया, आपने मुझे और हमारे चैनल manish karki को इतना प्यार दिया। यूँ तो सभी की जीवन में कोई ना कोई गर्लफ्रैंड ज़रूर होती है, कोई प्रेमिका जिसको हम अपना दिल देते हैं या यूँ कहें कि वो हमारा दिल चुरा लेती है। तो कुछ एक कविताएं गर्लफ्रैंड के ऊपर मैं आप सबको सुनाना चाहूँगा। गर्लफ्रैंड ने अपने पति का हाथ थाम लिया। गर्लफ्रैंड ने अपने पति का हाथ थाम लिया। फ़नी पोइट्री है। ये दिन जुदाई के कितने हैं कह नहीं सकते, ये दिन जुदाई के कितने हैं कह नहीं सकते, रस्म वफा भी अब हम सह नहीं सकते। साहिल पर खड़े होकर दिल की चीख सुन लेती, साहिल पर खड़ी होकर दिल की चीख सुन लेती, डूब ही रही थी तो हमारे प्यार में बह लेती। बात पुरानी है, बात पुरानी है, है कुछ मोहब्बत के गाने, दोस्त भी देते हैं ताने और बात सुनाने। दिखाते थे दोस्त के नाम पर बार बार हमदर्दी, दिखाते थे दोस्त के नाम पर बार बार हमदर्दी, हर बार एक लड़की से मिलाकर बढ़ा देते थे मेरी सिरदर्दी। दोस्त ऐसे होते हैं। ऐसी एक लड़की से हमें होने लगा था प्यार, ऐसे ही एक लड़की से हमें होने लगा था प्यार, दिन रात ही देखने लगे थे उसके हम सपने बेशुमार। एक भी बार ना उसने गले लगाया, हाय, एक भी बार ना उसने गले लगाया, ना दिया कभी अपना हाथों में हाथ, बस दूर से ही करती रही सिर्फ जज्बातों भरी बात, सिर्फ जज्बातों भरी बात। हम भी तड़पते रहे, हम भी तड़पते रहे प्यार के उनके लिए दिन रात, सोचते रहे कब जाएगी उनके घर अपनी बारात। एक दिन, एक दिन जन्मदिन पर गिफ्ट देने मेरे घर वो आई, एक दिन जन्मदिन पर मेरे गिफ्ट देने वो घर आई। क्या बताऊं आकर उसने मेरे घर में क्या आग लगाई, क्या बताऊं आकर उसने मेरे घर में क्या आग लगाई। मम्मी पापा को चेहरे में उस वक्त उसके चांद नज़र आया, मम्मी पापा को चेहरे में उसके उस वक्त चांद नज़र आया, पर मैंने सुबह दर्पण में अपना चेहरा सूजा पाया, पर सुबह दर्पण में मैंने अपना चेहरा सूजा पाया। बस ख़त्म हुई यादें उसकी, बस ख़त्म हुई यादें उसकी और बात, चेहरा नज़र आता है आज भी उसके चांद में हर रात। आज फिर, आज फिर मिली वो, आज फिर मिली वो, आज फिर मिली वो, कैसे करूं शुक्रिया, आज फिर मिली वो, कैसे करूं शुक्रिया। माथे पर बिंदी थी और उसने नाम भी था बदल लिया। आज फिर मिली वो, कैसे करूं शुक्रिया, माथे पर बिंदी, माथे पर थी बिंदी और नाम भी था उसने बदल लिया। पास आकर जैसे ही मैंने उसका नाम लिया, पास आकर जैसे ही मैंने उसका नाम लिया, देखते ही मुस्कुराकर उसने अपने पति का हाथ थाम लिया, देखते ही मुस्कुराकर उसने अपने पति का हाथ थाम लिया, उसने अपने पति का हाथ थाम लिया। शुक्रिया। और एक और, मेरी गर्लफ्रैंड इंडिया सी।
तो गर्लफ्रैंड कैसी होती है? कोई उत्तराखंड की होती है, कोई हिमाचल की होती है, कोई कर्नाटक की होती है, कोई चंडीगढ़ की होती है, कोई दिल्ली की होती है, कोई बॉम्बे की होती है। तो गर्लफ्रैंड इंडिया सी होती है, है ना? तो वही है मेरी गर्लफ्रैंड इंडिया सी। बड़ी खूबसूरत लगी थी वो तस्वीर में, बड़ी खूबसूरत लगी थी वो तस्वीर में, ये मेरी मोहब्बत थी वादी कश्मीर में। वो थी प्यारी, वो थी प्यारी मासूम सी कसम से, जैसे सुबह की पहली किरण आई असम से। दोबारा सुनिएगा चार लाइन, और बहुत प्यारी कविता है। बड़ी खूबसूरत सी लगी थी वो तस्वीर में, ये मेरी मोहब्बत थी वादी कश्मीर में। वो थी प्यारी मासूम सी कसम से, जैसे सुबह की पहली किरण आई असम से। पहाड़ों पहाड़ों की बहती नदियाँ सी वो, जैसे कि आप सभी को पता है मैं उत्तराखंड देहरादून से बिलोंग करता हूँ, तो कहीं कहीं पर मेरी कविताओं में उत्तराखंड देहरादून का जिक्र हो ही जाता है। पहाड़ों सी बहती, पहाड़ों की बहती नदियाँ सी वो, उत्तराखंड से निकली कोई धारा सी वो, बंगाल की मीठी सी मुस्कान थी उसकी, बंगाल की मीठी सी मुस्कान थी उसकी, उड़ीसा के झरनों की गूंज सी वाणी थी उसकी। राजस्थान गुजरात और देखा पूरा पंजाब, राजस्थान गुजरात और देखा पूरा पंजाब, नहीं उसका कहीं और कोई जवाब। कभी यूपी, कभी यूपी सी भोली थी वो, कभी यूपी सी भोली थी वो, कभी कड़क हरियाणी सी बोली थी वो। उसकी बातों में था कोई गहरा समंदर, उसकी बातों में था कोई गहरा समंदर, मेघालय मिजोरम से जैसे कहीं, जैसे कहीं ना कोई अंतर। बने कोई हमसफ़र और हमसा हमनवा, बने कोई हमसफ़र और उनसा हमनवा, जैसे अरब सागर में जुड़े महाराष्ट्र और गोवा। देखते ही उसे दिल बेकरार होता है, देखते ही उसे दिल बेकरार होता है, हिमाचल में घूमते हुए मुझे फिर से उससे प्यार होता है। मिले भी वो, मिले भी वो फिर जुदा हो गए, मिले भी वो फिर जुदा हो गए, उन्हें ढूंढने के लिए हम कर्नाटक तक गए। और अंत में, मुझे प्यार बेशुमार था वो मेरे कश्मीर का प्यार था, मुझे प्यार बेशुमार था वो मेरे कश्मीर का प्यार था, कैसे करूं शुक्रिया हर मंदिर में सजदा किया, बात बात पर हंसती थी, बात बात पर हंसती थी, देहरादून में जान उसकी बसती थी, बात बात पर हंसती थी, देहरादून में जान उसकी बसती थी। गम जुदाई के सह नहीं सकते, गम जुदाई के सह नहीं सकते, रस्म वफा की आगे हम कुछ कह नहीं सकते, रस्म वफा की आगे हम कुछ कह नहीं सकते, आगे हम कुछ कह नहीं सकते। शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया तहे दिल से, आपने मुझे और मेरी कविताओं को इतना प्यार दिया, इसका मैं आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। बस यूँ ही अपना प्यार देते रहिए अपने manish को। शुक्रिया, धन्यवाद।